शिल्पांचल तथा आसपास के ग्रामीण वासियों को खेलकूद के महत्व से अवगत कराने तथा उनमें खेल की भावना और प्रतिभा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से IISCO स्टील प्लांट द्वारा समय समय पर कई खेलों का आयोजन किया जाता है। गत 15 तथा 16 जून को स्पोर्ट्स हाउस कॉम्प्लेक्स में ISP के स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशन डिपार्टमेंट द्वारा CSR inter village kabaddi tournament 2023 का आयोजन किया गया। इस टूर्नामेंट में आसपास की कुल 16 टीमों ने भाग लिया। यह टूर्नामेंट दो ग्रुपों में खेला गया। CSR inter village kabaddi tournament 2023 का ओपनिंग मैच छोटो दिगारी तथा कुशवाहा नगर के बीच खेला गया। टूर्नामेंट की शुरुआत में officiating ED P and A Shri Pawan Kumar तथा CGM P and A Shrimati Sushmita Roy ने सभी टीमों के खिलाड़ियों से हाथ मिलाकर उनका उत्साह बढ़ाया। इस पूरे टूर्नामेंट में सभी टीमों के खिलाड़ियों का बेहतरीन प्रदर्शन रहा। अपने अच्छे प्रदर्शन से बोरोडिगारी तथा श्यामबांध की टीमों ने फाइनल में अपनी जगह बनाई। CSR inter village kabaddi tournament 2023 का फाइनल मैच 16 जून को ग्रुप ए से बोरोडिगारी तथा ग्रुप बी से श्यामबांध की टीम के बीच खेला गया। इस टूर्नामेंट के फाइनल में मुख्य अतिथि officiating ED P and A Shri Pawan Kumar के साथ CGM RMHP Shri P R Bhalla, CGM business excellence Shri M E Shamshi, CGM P and A Shrimati Sushmita Roy, senior manager sports and Rajbhasha Shri Sanjay Sinha, अन्य अधिकारीगण एवं दर्शक उपस्थित थे। सभी अतिथियों ने दोनों टीमों के खिलाड़ियों से हाथ मिलाते हुए उनका हौसला अफजाई किया। इस टूर्नामेंट में दोनों टीमों ने बेहतर प्रदर्शन किया, परंतु सयामबांध की टीम ने बोरोदिगारी की टीम को 38-22 से हराकर CSR inter village kabaddi tournament 2023 की ट्रॉफी अपने नाम की। Officiating ED P and A Shri Pawan Kumar ने विजेता श्यामबांध की टीम के खिलाड़ियों को विनर्स ट्रॉफी तथा व्यक्तिगत पुरस्कार प्रदान कर सम्मानित किया। CGM business excellence Shri M E Shamshi ने उपविजेता बोरोदिगारी को रनर्स ट्रॉफी एवं व्यक्तिगत पुरस्कार एवं CGM RMHP Shri P R Bhalla ने मैच ऑफिशियल्स को मोमेंटो देकर सम्मानित किया।